इस फॉर्मेटिंग जैसे कि आप कोई भी एरिये को लर करना चाहते हैं बॉर्डर करना चाहते हैं तो यहां पर चीजे दी गई है और बेसिक चीजे मुझती लोग को पता होता है तो मैं यह चीज आपको नहीं बताने वाला कि कैसे कलर करेंगे कैसे फॉंड अप्लाई जैसे कि मान जीजे में हम लिखते हैं तेंट लिखे जैसे स्पेस मारते हैं तो आप देखेंगे टीएच जो है ऊपर चला जाता है तो हमें क्या करना हुआ टाइप करने के बाद डबल क्लिक करके इस तीएच को स्लैक्ट करना होगा स्लैक्ट कीबोर्ड से सिंप्ट के साथ एलो की से भी कर सकते हैं या फिर आप माउस पॉइंटर्स भी क्लिक रखते हुए इसको स्लैक्ट कर सकते हैं Select होने के बाद सारा Disable होगा, सिर्फ जो A दिखायना आपको A Enable होगा, इसको Font कहते हैं, आप यहां Right Click करेके भी Format Cell पे जा सकते हैं, जो Format Cell पे जाएंगे तो इस तरह का Pop-Up आएगा, इसके अंदर यहां आपको दिखेगा Super Script, Super Script, इस Super Script को Click किजिए and OK किजिए, आप Enterprise किजिए, देखिए आपको 10th टाइप हो जाएगा, ऐसे मालेज़ जो 10 degree लिखना है, तो 10 और Small में हम O लिख देते हैं, डबल क्लिक करके हम इस O को Select करते हैं, Right Click, Format Save, और यहां हम क्या करते हैं, Super Skip, Select कर लेते हैं, तो जो Small O नीचे है, वो उपर आ जाएगा, इस तरह से, लेकि क्वेश्चन यहीं है कि 10 degree और 10 कैसे लिखेंगा, बात होती है, विजलाइशन की, जैसे, एक्जाम्पल के तौर पे, मेरे पास, कुछ नंबर्स में दिये हुए हैं, अब सब इस अब degree है, मुझे इसको degree में शो करना है, तो कैसे करें, क्योंकि एक तो मुझे समय जा के, मैनुवली ओ लिखना पड़ेगा, और ध्यान रखिएगा, जब भी हम सूपर की स्किप्ट अपलाई करते हैं, तो राइट क्लिक करके, फॉर्मेट सेल, सूपर स्किप्ट करते हैं, लेकिन, सबसे पहले हमने उस करेक्टर क हैं किया है, हम ने क्या क्या है? एक सेलसेल उकी करेंगे, तो ना पूरा पूरा सेल जो है, जाता है, छोटा अंपर चलाजाता है, मैं कंड़ो जड करता हूं, तो फिर हमें इस का शारीट भी बढ़ाना पड़ेगा सेयर, मैं रही हुँ बता रहा हूं कि जोर्ट सेल्प एं हां तो हम इसके बगल में a small o लिखेंगे है ठीक है और इसी जो copy paste कर देते हैं नीचे कदर ctrl c और ctrl v ठीक है और फिर यहां former cell पर आके super skip कर देते हैं फिर भी वो उतना अच्छा थोड़ी दिख रहा है दिखेगा दिखेगा हम तो से visualization तियार करते हैं हम इसको क्या करेंगे इसको छोटा कर देते हैं दोनों column को select करेंगे right click format cell और format cell पे हम क्या करेंगे यहां पे border, border बोर्डर लिख रहा है, border कर चाते हैं, ऊपड़ का border क्लिक करेंगे नीचे का border क्लिक करेंगे लेफ बीच का left और right यह बीच पड़ा जो आता है नहीं इस vertical, inside vertical इसको नहीं लेना है इसको नहीं लेना है अब इसकी background color हम white कर देते हैं कर दो का दो करता है उयंको कर दो ना एक काम चलाने हमाला हुआ clean वार्व है सबस्टेला इसमेर जाम इस में मालिज में लिखेंग के बार साथ आप तो इसे इसार चेहिए तो इसार इसार इखेंगा ना आपका इखार चीहा तो हम् कि अगर आप सेल को सेलेक्थ करके शूपर स्किप करते हैं कि आप सेल की उपर डबल क्लिक करके एक करेक्टर स्लेक्ट करो अगर साथ अगर कोई सारे शेल्स है तो आप एक साथ पूरे को स्लेक नहीं कर सकते हैं अगर पूरा स्लेक्ट कीजिएगा और इसके फॉर्मिट सेल के फॉंट में जाईएगा तो क्या होगा इसका विक कम होजाएगा हान पूरा हो जायेगा इसलिए ओन वाइओन जाना हो तो बेसिली मैं बात कर रहा ओएग विजलाइशन क्रिएट करने के लिए अगर मैं फॉर्मॉला वार में गया इसे पेज़ लियाउट जो पर दिख रहा होगा यहां प्याँ पर गया और यहां अब बेटर दिख रहा है हाँ तो हम विजलाइशन त्यार करने की बात करेंगे कैसे हम विजलाइश कर सकते हैं ठीक है अब इसी में छोटा होता है थोड़ा सा फिर देखा है क्या बोले है यहां पेज लियाओट के अंदर गिल्ड लाइन वह नहीं उसका आगे इसका विजलाइशन किया है उसका पॉसिस हम मैं वह विजलाइशन मतलब की वीजुल करते हैं मतलब दिखावा करते हैं जैसा दिखन वह विजलाइशन मतलब नहीं है क्या दिख रहा है वह देखने पर पपस होता है तो दिख रहा है ना कि इस है कैसे हुआ सर बताए जो ने कहिंसे एक इसी पूराइशन ना पर देगा दो सेल में लिखा यहां स्मॉल ओ किया खिए स्मॉल ओ ठीक है, right click किया, format cell और इसको कर दिया, super skip, हो गया, अब इस column को छोटा कर दिया, इस column को छोटा कर दिया, इतना छोटा की हो जाए, ठीक है, इन दो लोगो select किया, format cell में गया, अब बॉर्डर में गया, और चादर का बॉर्डर में अप्लाई कर दिया, कि बीच का नहीं है कि बीच बाने जो बोडर होते हैं इसको अप्लाई नहीं किया हो कि जो छोटा कर दो नहीं हो कि नहीं नहीं मार्च होने पाद सेल ही किसेल हो जाएगा ना ठीक है आगरे इस ते करके अगर आप सब्सक्रिप्ट करते हैं तो नीचे आजया अब बात करते हैं कि अगवर किसी इंटरनेच से कहीं से कुछ कॉपी करते हैं उसे माण लिखी कि हम ने इसी को कॉपी कर द hi हुर अजय है करें कि अच्टी का है बπαoughing ईयुकर एक से बेहरत करें और ईसुन हों 10 एडिल्यस के अट्रीकी लेंगेर हो डेया होँ हम क्या करेंगे एक अड़ा सा अड्या मॉल्ड्य और Suger अधिकर अड्यम अज़ानने पल्ड़ इने करें अब मॉर्ण करके भी एक सब्सक्राइक नहीं कर शकते हैं अब इस के रेटर्य करके पैस्के best करना हूग होगा क्याहे शरी इतडेके वह कि 파리ःब करने पे भी क्या हून बिद्क रहा है तो अब इसको यहां से रैक करना ओब ऊपर एक रहा है और फिर त्वरा से इसको सेंटर कर लिजिए है यहां यहांट की से मिनल कर लिजिए आगया आधा, पाश hè चैनल वाल में गयों फिर दूर्ष में दो सबैसे मिलत हैं यहां क्लि केkyMusik है March किया नजी यह बला पूमे, राहा किव शीक का मैं वे मिले जरल वे सबस्ती करे journals यह बलुट है दिरह कि अउने वे ज सपोर्ट है, अगे इस वर्ड गलत आप जिसने माले किसी ने आप के file बेजा और आपको लगा कि गलत है अब उसको form करके समझाएंगे कि बहिसे कहा गलत है क्या गलत है तो आप simple से क्षा किजिए इसको select किजिए double click करके इसको select किजिए ठीक है, select करने के बाद same आपको format cell पर जाना है, right click करके, right click करके कहां पर जाना है, format cell, format cell, और यहां हमें दिखेगा super skip, and sub skip, इसे ही के ऊपर आपको दिखेगा, strike through, strike through क्या करेगा, उसको बीचे बीचे इस तरह से cut देगा, और यहां color rate कर देते हैं, तो लाल color भी हो जाए, then okay किजिए, तो आप दिख रहा हैं कि हाँ, गलत है, क्या sir, समझना है, मैं चाहता हूं, मेरा जो word है, वो black खरीगा, और strike tool rate होगा, वो होग सकता है क्या, देखिए, जिसको select किजिएगा, उसका rate होगा, otherwise, पूरा cell rate होगा, आप चाहिए, कि मैं select करें कोई condition लाना हो तो पूर rate होगा, आपको कोई particular word, या sentence करना, मेरा बात complete होने दीजिए, मेरी बात complete होने दीजिए sir, अगर आप चाहते हैं कि particular paragraph type है, उसके अंदर कोई particular word, चाहिए, किसी भी condition में rate हो, तो आपको manually ही करना पड़ेगा, double click करके, select करके, पिर आप यहां से करें, या font से करें, rate या कोई अपको करना चाहते हैं, इसके अलाबा बुसरा और कोई तरीका नहीं है, at least BVA के बास भी तरीका नहीं है, समझे है, सरी, एक चीज मुझे पुछना है, कि हमने यहां से मर्ज किया तो रैप कहां पे है, sir, रैप कर दिखा देजिए, मुझे दिखा देजिए, मर्ज के उपर सब उपर ही है, तो बेसिक चीजे है, ठीक है, समयन जी आगे बढ़े है, अब इसमें क्या होता है, कि आपने, मैंने कुछ नंबर हमने लिखा हुआ, अब यह नंबर भी सेम गलत है, समझ गया है, यह नंबर भी आपका सेम गलत है, तो आप बोलोगे, sir, वे सेम चीज करते, करके और इसको स्ट्राइक तुरू कर दे, तो यह सही नहीं दिखेगा, देखे दिख लियार को, तो अच्छा नहीं दिखेगा, मजा नहीं आएगा, मजा कब आएगा, जब हम पेन कोपी से ले करते हैं, इस तरह से क्रॉस करते हैं, इस तरह से, कुछ इस तरह क्रॉस हो, त इसका तरीका है इसका तरीका है बॉर्डर में तो आप आपस right click करके format cell में जाएं और किस पहले बॉर्डर बाले section में जाएं अब color rate करना है तो rate color select कर ले मोटा बॉर्डर से लेक कर ले और यह दिख रहा है यहाँ वाला इसको क्लिंक करें और सबसे कॉर्णर वाला क्लिंक करें ठीक है? इसको और इसको सुभ़ मैं आपको की नहीं? दैन ओके करेंगे तो कुछ इस तरह से होगा है तो F4 सौटकट होता है लास्ट एक्सम को रिपीट करता है मतलब कि F4 प्रेस करें या ना इससे पहले जो आप काम किये हुए है उसी को रिपीट कर लेगा समझे? F4 F4, function 4 अब इसमें चीज़ और भी है मैं इसका color green ले लेता हूँ और मैं इसको select करता हूँ लेकिन जास्ट बीजबल के लिए प्रिंट आउट निकालने के लिए इसका इस्तमाल कर सकते है इसके बहाब पर कोई condition नहीं कि हाँ क्रॉस हो तो कुछ अलग चीज़ आजा है टिक कर निशान हो तो कुछ अलग चीज़ आजा है यह सारे क्रॉस बाले को फिल्टर कर दूँ यह सब चीज़े नहीं चलेगी क्योंकि फॉर्मेटिंग को रीड नहीं करेगा को भी फॉर्मुला यह को भी फॉंक्शन तो कैसे करें तो हम चाहते हैं कि यहाँ साइड में इके क्रोश और एक स्टिक का निशान लगा हुआ है तो उसके लिए कुछ नहीं करना है कैस में और और ओ लिखना है पी आपका राइट के निशान के लिए और ओ demasiado क्रोश के निशान के- और इन दिरों का सलेक्ट करके आपको फॉंट में जाना ए ऑसक्ते जिससे लिखाव डब जिंज करते हैं मैं तो आपको एक मिलेगा बाईंडिंग टू नाम का अज़ों क्या है आपका बाइंडिंग टू जब करेंगे तो क्या करेंगा टिक के निशान को पी को टिक के निशान बना देगा और O को क्रॉस कर देख यहां पर P लिखा हूं मैंने, यहां पर O लिखा, Caps में लिख रहा हूं में ठीक है, ठीक है, ठीक है, सब, तो बेसिकली यह जो है आपका दिख रहा है कि क्रॉस है, P है, बट एक्शुल में P है यहां पर, तो अगर आपको फिल्ट कर लगाना है, तो हमने क्या किया, यहां से सिलेक कर लिख, फॉर्मूला वगर्द सब कुछ कर जकते, इसका आगे इसके हम पुरा डिटेल ने पढ़ाएंगा आपको, फिलाल इतना ही जानी है, अम मत पुछी कर फिल्टर क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, वो आगे एस कर अपरेंटिंग सिस्तel होता है, वो उसका पार्ट ए, एकसल का पार्ट नहीं क्योंकि आड झो ऑपकी,так होंचम्स अगे होता है और होंचि रहे इसके, जा एकसले में होता क्यों कि गगसे एकसले में होता है, आग झाल, क्वेर्ट में बहुना ह क्यों अजिए 苁ज़ कि यह एक्सल का नहीं है इढ़े कर देख सक एका धर इंग कोई है Marx का रियम इंचल को ऐग नहीं हर अ है कि इस प्राक्ट करते हैं कि के एंत्रकार के कुछ Tक्रों पूरे पूरे देश में चलता एव राज जाल्टा । एक्षडर पूरे ठेश में ही चलेंगे windows की feature sum में ही चलेंगे ठीक है तो ऐसी आपका font है तो ऐसी situation हो सकता है कि आपको किसी window में binding to name का font ना मिले तो उस case में क्या करेंगे तो cross के लिए तो x मेरे पास है न पर tick का निशान में क्या करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ caps में j को use करेंगे caps में क्या करेंगे j use करेंगे और फिर हम जाएंगे alignment में कहां जाएंगे alignment मैं format cell पे हूँ right click करेंशे कहीं भी right click करेंगे तो आपको format cell लाता है right और format cell के अंदर alignment का section है उस पर आते है यहाँ आपके सामने होता है एंगल इसको मैं 45 डिग्री या 46 45 डिग्री पे रोटेट कर दिया माइनस 45 तो जे जो है थोड़ा सा तिर्शा हो जाएगा और तिर्शा होके एक तिक का दिशान दिखेगा समझाएं इसके दो महीने में तो नहीं हो पाएगा यह मुझे नहीं लगता है तो में आपाएगा है अब इसमें अब बात आती है कि इसके दो मेने में दो साल में नहीं होगा क्योंकि क्योंकि एक कई सारे एकजम्पल होते हैं अगर आप रिसर्च करेंगे तो मेनम में हो जाएंगे और आप डिपने नहीं होगा और इसक Sharing Exchange नहीं ते आ में आनए का ऐतने सीट शीथ बनायताई श्रक्रयान केशन 25 Accepted राङ क् стать लिए में का अर इसको आगेिए तक हम हमारा है कि तीज जुलाई तक है एकतिस जुलीu और फिर आम पे कुछ नाम उचना में और और शेर्छ बन कुछ लुक्रवया है और यहां पर हम पर्जेंट कर देते हैं तो यह attendance हमारा बन के complete हो गया इसके F2 प्रेस कर आप सब्सक्राइब कंट्रोल डी और कंट्रोल कंट्रोल आर और कंट्रोल डी करते हैं तो फिर हो जाता है एक कई यह चीज यहां का था यहां को फिल्म न प्रावम आ गया तो इसको कर देते हैं बार्डर लगा दे को कि बार्डर प्रिंट में आता है अब प्रौलम क्या है कि जम मैं इसको प्रिंट करता हूं फाइल में गया और यहां प्रीम्ट पर क्लिक किया तो यह देखिए यह छे जुलाई तक कही आ रहा है तो यह थोगा सब मार्जिंग बहाते हैं मतलब कि साइड जो ऊपर नीचे जो कड़ता है ना उसको कम कर रहा है तो साथा ही तक आ गया है चलिए पोर्टेट है ना लैंग्सकेप कर देते हैं फिर दस जुराई तक आए लेकिन अभी भी पूरा नहीं आया पूरा कैसे आएगा अब मैं इसको अगर स्केलिंग में जाके फिट टु वन पेंश कर देता हूं तो क्या होगा बहुत चोटा हो गया यह तो इसलिए हमें तो ऐसा चाहिए यहां पर नोज स्केलिंग कर देता हूं उज ऐसा चाहिए जो पढ़ने वे भी आए और एक पेंश में पिंग भी हो जाए जब मैं डेटा का मुएना किया तो देखा कि तो में डेटा है ना उसमें डेटा चोटा पर उसका साइज बढ़ा है लेंग ज़्यादा है तो हमने क्या किया पूरे हेडिंग को सेलेक्ट करके राइट क्लिक किया राइट क्लिक करके इस फॉर्मेर्स अच्छ में अलाइमेंट में जाके आप यहां से उसका एंगल वगर चेंज कर सकते हो यहां से भी होता है आप यहां देखेंगे यहां दिखेंगे रोटेशन सापको औरियंटेशन इसमें मैंने रोटेट अप कर दिया दिखना है रोटेट अप ठीक है दिखा सार उसके मैं क्लिक करता हूं क्लिक करते रोटेट हो गया अब मैं पूरे सीट को सिलेक्ट करूंगा पूरे सीट कैसे सिलेक करूंगा ए वान और एक बीच ट्रैंगल है न उसको क्लिक करता हूं इसमे क्लिक करते कुड़ा सीट सेलेक्ट हो दकता है किसी भी कॉलन के बॉर्डर पे जाओंगा कर्सर होंगा तो कुछ इस तरह का कर्सर पॉइंटर बनेगा जो भी दिख रहा है आपको इसी तरह का बनेग जस्ट डबल क्लिक कर लिए ठीक है छोटा हो गया है अलो अब इसको प्रिंट किजिए उड़ा गया है ठीक है तो हर आप्शन के बहुत सारी यूज हो सकते है तो आप लोगों के रिसरेश के डिपेंडर लिए तो आग असकी प्रैक्टिस कर लीजिए कर मंतोरी सी ओर इडवांस फॉर्मेटिंग किसी की कस्तों फर्मेटिंग बगड़ा जो है जो कोड़ बगड़ा होते हैं उनके बारे में डिसकर्स करेंगे तो इसकी आज भी प्रैक्टिस करेंगे